दोस्तों Timberland एक US-based company है और इसकी शुरुआत साल 1970 में होई थी ये tracking और outdoor shoes बनाने के लिए पूरी दुनिया में जानी जाती है साल 2009 में इन्हों ने Reliance के साथ भारत में enter करने की कुशिश करी और उस समय भारत में इस market को सबसे ज़्यादा जो capture करके रखा था वो Woodland था सब कुछ एक जैसा वो करने की कोशिश करता है Woodland जैसा लेकिन 206 साल के अंदर ही Timberland को भारत छोड़ देना पड़ता है इसके पीछे दो कारण है पहली अगर हम बात करें कि उन्होंने अपने competitor का अच्छा analysis नहीं किया था और वहीं अगर हम दूसरी बात करें कि उन्होंने अपने target audience मतलब इंडिया के लोगों की उन्होंने सही analysis नहीं करी थी उस समय अगर हम बात करें तो Woodland के भारत में कम से कम 500 stores थे और Timberland के भारत में सिर्फ 14 stores थे Timberland के जितने price में shoes बन रहे थे उससे one third price में Woodland भारत में shoes बेचा कर रही थी और वहीं जो इंडिया की audience थी इंडिया की audience हमेशा compare करने के लिए जानी जाती है मतलब हम चार दुकानों पे देखेंगे जो सब तर सस्ता लगेगा हम उसी को खरीदते हैं और यही Indians करते थे इंडियान्स Timberland के भी shoes देखते थे Woodland के भी shoes देखते थे लेकिन Woodland के shoes सस्ते होते थे और Woodland का नाम भी बहुत जादा था इसलिए Timberland के shoes भारत में बिके ही नहीं और इसी वज़ा से Timberland को भारत साल 2015 में छोड़ना पड़ा दोस्तों आप हमेशा अपने computer और अपने target audience का सही analysis करिए तो दोस्तों ऐसे ही वीडियो के लिए आप इस channel को subscribe कर सकते हैं bell icon भी press कर सकते हैं